नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं HVS Studies और इस चैनल में आपके लिए करंट अफेयर लेकर आ गए हैं 11 January 2023 का। इसमें हम STATIC GK और साथ में रिलेटेड करंट अफेयर का रिवीजन करते हुए चलेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आपसे अनुरोध करूंगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एटलीस्ट अपने कुछ दोस्तों तक वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले बात करेंगे लास्ट डे के क्विज की और लास्ट में आपके लिए क्विज रखा है उसको ज़रूर सॉल्व कीजिएगा। तो लास्ट डे का क्विज था, India surpasses Japan to become which place largest auto market globally. तो भारत ने जापान को पीछे छोड़ दिया और पीछे छोड़ने के बाद भारत की पोजीशन हो गई थी थर्ड। आप सभी ने आंसर सही दिया था और डिटेल में दिया था। आज के पहले क्वेश्चन की बात करें तो आज का पहला क्वेश्चन है, जो Joshimath town which had been declared as a disaster area belongs to which state. तो जोशीमठ में आपको पता होगा दरार वगैरह और रोड के धंसने वगैरह की बहुत सारी न्यूज़ सामने आई है जिसको आपदा के रूप में घोषित कर दिया गया है। ये कहाँ पर अवेलेबल है? आंसर होगा ये अवेलेबल है उत्तराखंड में। ध्यान रखिएगा, बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। तो जोशीमठ जो कि उत्तराखंड की चमोली डिस्ट्रिक्ट में अवेलेबल है, यहाँ पर जमीन धंसने का जो वाकया है बहुत सारी जगहों पर ये मिला है। घर के घर धंस गए, रोड धंस गई, तो इसकी वजह से इसको आपदा घोषित कर दिया गया। अब उत्तराखंड की बात हुई है तो उत्तराखंड को फॉर्म किया गया था उत्तर प्रदेश से अलग करके 9 नवंबर 2000 को। कैपिटल इसकी देहरादून विंटर की है, गैरसैंण समर की है। जुडिशरी मतलब हाई कोर्ट इनका पहले नैनीताल में था, अब हल्द्वानी में शिफ्ट कर दिया जाएगा। गवर्नर इनके गवर्नर गुरमीत सिंह है, चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी है। लेजिस्लेचर यूनिकैमरल है, जहां की असेंबली में 70 सीट्स, राज्यसभा में 3 सीट्स, लोकसभा में 5 सीट्स आती हैं। नेशनल पार्क की बात करें तो Corbett national park, Gangotri national park, Govind national park, Nanda Devi national park, Rajaji national park, valley of flower national park यहाँ के नेशनल पार्क हैं। मैप पर देखें तो उत्तराखंड दो देशों के साथ बाउंड्री को टच करता है, चाइना और नेपाल। इंटरनल बाउंड्री भी दो राज्यों के साथ टच होती है, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश। अगले क्वेश्चन की बात करें, which chief justice has been nominated for the global leadership award presented by the legal profession centre of Harvard law school USA. तो हार्वर्ड लॉ स्कूल के द्वारा अपने जीवन को लॉ के लिए समर्पित करने के लिए किस दे, किस देश के चीफ जस्टिस को यहाँ पर चुना गया है इस अवार्ड के लिए? तो आंसर यहाँ पर होगा भारत के चीफ जस्टिस हैं डी वाई चंद्रचूड़ जी, जो कि पचासवें नंबर के हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है, उनको चुना गया है ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड के लिए। किसके? तो लीगल प्रोफेशन, जो भी लॉयरी की प्रोफेसरी है उसको देश और विदेश में अपने जीवन को समर्पित करने के लिए इनको ये अवार्ड के लिए हार्वर्ड लॉ स्कूल यूएसए के द्वारा चुना गया। वैसे आपको बता दूं, इन्होंने एलएलबी तो डीयू से की थी, दिल्ली यूनिवर्सिटी से, लेकिन हार्वर्ड लॉ स्कूल से इन्होंने एलएलबी का मास्टर किया है। ध्यान रखिएगा, इनका ऑलरेडी लिंक है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में। आगे बात करें तो अवार्ड से रिलेटेड करंट अफेयर को रिवाइज करते हैं। पहला क्वेश्चन पढ़ लिया। दूसरा है एस एस राजमौली, जिनको बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया New York film critic critics circle में। प्रभु चंद्र मिश्रा को Atal Samman award excellence in field of science and research के लिए दिया गया। भारत की साइकिलिस्ट है स्वाति सिंह को थर्टी नंबर का एकलव्य पुरस्कार दिया गया। काला पानी जिनके द्वारा, किसके द्वारा लिखा गया? राजेंद्रन के द्वारा लिखा गया। और the last show R R R के नाटू नाटू को शॉर्टलिस्ट किया गया है यूएसए 2023 के लिए। टाइम्स मैगजीन ने person of the year Volodymyr Zelensky और स्पिरिट ऑफ यूक्रेन को दिया है। The emissary of peace award US के यूएस ने श्री श्री रविशंकर जी को दिया है। और इंडिया जिसने टॉप पोजीशन दोबारा से हासिल की है मालदीव में सबसे ज़्यादा टूरिज्म बढ़ाने में। Purnima Devi Barman wild life biologist है जिनको champions of the earth award 2022 के लिए दिया गया। और तिब्बतिन, तिब्बत के स्पिरिचुअल लीडर हैं दलाई लामा, जिनको peace prize Gandhi Mandela foundation के द्वारा दिया गया। आगे बात करें तो ये है आपके लिए ई बुक जिसको आप परचेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है H V S studies at the rate official at the rate Gmail dot com में। अगर कोई प्रॉब्लम होती है डाउनलोड करने में तो आप इसको प्रॉब्लम सेंड कर दीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर दी जाएगी। और इस वीडियो को आप रेगुलर देखिएगा तभी आपको इसका बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि आपको पता है आप, आपके लिए इसमें ना रिवीजन सेक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट डाला जाता है जो कि आपको मदद करेगा। और इस, इस पैरामीटर को आप नाप कर देख सकते हैं कि आपको ये वीडियो कितनी मदद कर रही है। अगला question, in which state will PM Modi inaugurate the 26 national youth festival on January 12 2023? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी 12 जनवरी 2023 को 26वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किस राज्य में करेंगे?
आंसर होगा ये किया जाएगा कर्नाटक के हुबली में। ध्यान रखिएगा, कर्नाटक के हुबली में नेशनल यूथ फेस्टिवल 26 नंबर वाला होगा और 12 January 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया जाएगा। इस दिन नेशनल यूथ डे हम ऑब्जर्व करेंगे। विवेकानंद जी की बर्थ एनिवर्सरी पर हम नेशनल यूथ डे ऑब्जर्व करते हैं। अगला क्वेश्चन, तो जो भी रिसेंटली में नेशन संबंधित करंट अफेयर बने हैं उनको रिवाइज करते हैं। पहला क्वेश्चन पढ़ लिया। दूसरा, पहली बार फिया फार्मूला ई वर्ल्ड मतलब एक कारों की रेस है जिसको हैदराबाद में ऑर्गेनाइज कराया जाएगा। वाराणसी कैंट रेलवे स्टेशन को 5 स्टार ईट राइट स्टेशन का दर्जा मिला है। कोलकाता मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने अनाउंस कर दिया है कि वो पहली अंडर वाटर मेट्रो को कंप्लीट कर देंगे दिसंबर 2023 तक। नितिन गडकरी जी ने second largest cable stayed 8 lane Zuari bridge को गोवा में लॉन्च किया। श्रीनगर जिसके जहां पर पहली autologous bone marrow stem transplant हुआ। लोसार फेस्टिवल लद्दाख में ऑर्गेनाइज कराया गया और लद्दाख का ये नया साल है। भारत की लॉन्गेस्ट एस्केप टनल 12.89 किलोमीटर की लंबी है और बनिहाल कटरा रेलवे लाइन में इसको कंस्ट्रक्ट किया गया। सेला पास टनल जो कि बीआरओ के द्वारा डेवलप की गई, चाइना बॉर्डर को अरुणाचल प्रदेश से कनेक्ट करती है। गमोसा को आसाम के लिए जीआई टैग मिला, तंदूर रेड ग्राम को तेलंगाना के लिए और एप्रीकॉट फ्रूट को लद्दाख के लिए जीआई टैग मिला है। अगला question, World Hindi Day is celebrated on which day? तो विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा विश्व हिंदी दिवस हम हर साल मनाते हैं कब? 10 जनवरी को। 10 जनवरी को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि 10 जनवरी को ही 1975 में नागपुर में वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज कराई गई थी। इसीलिए 10 जनवरी को यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा कहा गया कि भाई इसको हम वर्ल्ड हिंदी डे के रूप में ऑब्जर्व करेंगे। याद रखिएगा, इसको आगे बढ़ाने में सबसे इंपॉर्टेंट रोल इंदिरा गांधी और साथ-साथ मनमोहन सिंह का रहा है। आगे बात करें तो जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको रिवाइज करते हैं। जैसे वर्ल्ड फैमिली डे हम ग्लोबल, माफ कीजिएगा, ग्लोबल फैमिली डे हम 1 जनवरी को ऑब्जर्व करते हैं। वर्ल्ड ब्रेल डे हम 4 जनवरी को ऑब्जर्व करते हैं। सेवेंटीथ नंबर का प्रवासी भारतीय दिवस हम 9 जनवरी को ऑब्जर्व हमने किया भारतीय अप्रवासी भारतीय दिवस जो कि मोदी जी के द्वारा इंदौर में इनॉग्रेट किया गया 9 जनवरी को। वर्ल्ड हिंदी दिवस 10 जनवरी को हमने ऑब्जर्व किया और साथ साथ स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक हम टेंथ से लेकर सिक्सटीन जनवरी को ऑब्जर्व करते हैं। अगला question, who has been appointed as the new MD and CEO of Paytm? तो पेटीएम बैंक के नए एमडी और सीईओ कौन बन गए हैं? आंसर होगा ये है सुरिंदर चावला। कौन? सुरिंदर चावला पेटीएम के नए एमडी और सीईओ बन गए हैं। ध्यान रखिएगा, ये पेटीएम में आरबीआई के द्वारा इनके नाम को एक्सेप्ट किया गया कि हाँ ठीक है, अब से ये एमडी और सीईओ बन जाएंगे किसके? पेटीएम पेमेंट बैंक के। ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है। अगला question, which state launched a facility for entrepreneurs to to submit complaints using WhatsApp? तो किस राज्य ने उद्यमियों के लिए व्हाट्सएप का उपयोग करके शिकायत दर्ज करने की सुविधा शुरू की है? तो जो भी एंटरप्रेन्योर है, जो बिजनेस करते हैं, वो व्हाट्सएप के माध्यम से जो भी उनको प्रॉब्लम होती है उसको वो कंप्लेंट के रूप में कर सकते हैं। तो आंसर होगा केरला। केरला के द्वारा ये सुविधा दी गई है, ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है। इसे बिजनेस की इंडस्ट्री जो चल रही है, लोग स्टार्टअप्स खोल रहे हैं, उनको सेटअप करने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी और रुकावटों को कम करने में तेलंगाना सरकार मदद करेगी उनकी। अगला question, who is the author of revolutionary the other story of how India won its freedom? तो revolutionary Revolutionaries the other story of house how India won its freedom के लेखक कौन है? आंसर होगा ये इसके इसके लेखक हैं संजीव सान्याल। कौन? संजीव सान्याल। ध्यान रखिएगा, संजीव सान्याल ने revolutionaries the other story of how India won its freedom को लिखा है। अब जो भी बुकें रिसेंटली में रिलीज हुई हैं उनको रिवाइज करते हैं। जैसे डांसर है मल्लिका साराभाई, इन्होंने बुक को लिखा फ्री फॉल, और रीना नबा जिनके द्वारा न्यूक्लियराइजेशन न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया को लिखा गया। सेन वॉटसन की बुक है विनिंग द इनर बैटल, और निर्मला जेम्स के द्वारा लिखा गया E K Janaki Ammal life and scientific contribution. Simon Sebag के द्वारा लिखा गया the world of family history. Ruskin Bond ने द्वारा के द्वारा लिखी गई बुक है क्या?
Nalanda until we meet again. Shekhar Pathak के द्वारा लिखी गई बुक चिपको मूवमेंट पर, जिसको कमला देवी चट्टोपाध्याय प्राइज से सम्मानित किया गया 2022 में। मानसी गुलाटी के द्वारा लिखा गया मिरेकल ऑफ फेस योगा। और संजीव सान्याल की बुक है revolutionaries the other story of how India won its freedom. आगे बात करें अगला question, Kilauea volcano which was seen in the news is located in which country? तो खबरों में जो किलाऊ ज्वालामुखी है वो किस देश में स्थित है, यहाँ पर विस्फोट हुआ है। आंसर होगा ये यूएसए में अवेलेबल है, और यूएसए में भी बात करें तो हवाई में, यूएसए के हवाई में ये अवेलेबल है। ध्यान रखिएगा, हवाई यूएसए में किलाऊ वॉल्केनो है जिसमें जो कि सबसे ज़्यादा वॉल्केनिक इरप्शन इसके पास होता है। भारत पूरे धरती का सबसे ज़्यादा इरप्शन इसके पास होता है और इसमें जो इरप्शन है वो स्टार्ट हुआ था, इसलिए न्यूज़ में रहा है। आगे बात करें अगला question, seventy fifth army day will be organise in which city this year? तो इस साल पिछहत्तरवां सेना दिवस किस शहर में आयोजित किया जाएगा? बेंगलोर में। बेंगलोर यहां पर आंसर बिल्कुल सही होगा। ध्यान रखिएगा 15 जनवरी 2023 को बेंगलुरु में सेवेंटी फिफ्थ नंबर का आर्मी डे सेरेमनी ऑर्गेनाइज होगी। ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है। इसको लीड कौन करेंगे? तो मेजर जनरल रवि मुरुगन के द्वारा लीड किया जाएगा। आगे बात करें आज के क्विज की, तो आज का क्विज है which Indian state has been become the first fully digital banking state? तो डिजिटल बैंकिंग, पहला फुली डिजिटल बैंकिंग स्टेट कौन बन गया? तो कमेंट बॉक्स में डिटेल में आंसर दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आपसे अनुरोध करूंगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एटलीस्ट अपने कुछ दोस्तों तक वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।